हेलो गैस कैसे हैं आप लोग स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गैस कि Infinite Smart 8 Plus Phone में आप लोग एलर्म को कैसे बंद कर सकते हो अगर आपके पास एक infinite smart 8 plus phone है और इस phone में आपको alarm को बंद कर देना है अगर आपके phone में alarm बज रहे हैं सुबा जो है बहुत जल्दी का alarm किसी ने लगा के रखे तो बार बार जो है आपके phone में सुबा alarm बज रहे है आप लोग सोच रहे हों आपके phone में किसी का call आ रहा है गास लेकिन जब भी आप लोग check करने जाते हो तो आपके phone में call नहीं आ रहा होता है आपके phone में alarm बज़ रहा है अलार्म को बंद करने के लिए आपको सबसे पहले जो है आपने इस app list को open करने के बाद यहाँ पर आपको एक application देखने को मिलेगा गाइस clock का तो इस clock के option पे click करेंगे click करती नीचे आपको बहुत सारे options मिलेगे और यहाँ पर ही आपको एक alarm का भी option मिलेगा तो इस alarm के option पे click करना है click करती यहाँ पर आपको alarms देखने को मिलेगे अगर आप लोग इस switch को बंद कर दोगे गाइस तो आपका जो alarm है वो बंद हो जाएगा लेकिन अगर आपका जो alarm है repeat में set होगा तो इस alarm नेक्स ते automatically on हो जाएगा तो अगर आपको alarm को permanently delete कर देना है तो यहाँ पर से alarm को long press करके select कर लेंगे जो जो alarm को आप लोग delete करना चाहते हो permanently उसको select कर लेंगे select करने के बन नीचे delete का option आएगा delete पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर फिर से हम delete पे क्लिक कर देंगे ऐसा करती हमारा जो alarm है वो permanently बंद हो जाएगा और आपके phone में alarm नहीं बजेगा तो कुछी इस तरीके से आप लोग अपने infinix smart 8 plus phone में alarm को बंद कर सकते हो तो कैसा लगागा इस आप लोगों कोई वीडियो अगर वीडियो पसान आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी subscribe जरूर से कर लिजिए मिलते कर लेक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाई